क्या चौबीस हज़ार में Oppo F25 Pro लेना चाहिए या नहीं? चलो देखते हैं। शुरुआत करते हैं इसके थोबड़े से। इसमें 6.7 inch full H D plus 2.5 D 120 hertz display, Dimensity 7050 processor, 5000 M H battery, 67 watt charger, 64 plus 8 plus 2 megapixel rear camera और 32 megapixel front camera and colour O S 14 के साथ आता है, जो कि एंड्रॉयड 14 पे बेस्ड है। इसमें मेरे को डायमेंसिटी 7050 थोड़ा डाउन लगा, जो कि थोड़ा पुराना भी हो चुका। स्नैपड्रैगन 6 जेन 1 वगैरह होता तो और अच्छा होता। और कैमरे में इसके ओ I S नहीं है, तो कैमरा भी इसका थोड़ा डाउन लगा और बाकी सब एवरेज सा है। अगर आप ओप्पो के बहुत बड़े पंखे हो तो डेफिनेटली ये फ़ोन ले सकते हो, अदरवाइज़ बिल्कुल भी मत लेना ये फ़ोन, कोई ज़रूरत नहीं है ऐसे फ़ोन की।